जैसे अचानक यदि आँख में धूल गिर जाए, किसी तरह से कोई चीज़ पड़ जाए तो बड़ी बेचैनी होती है, बड़ी परेशानी होती है। उस स्थिति में आप अपने आँख को हाथ से न मलें। यदि आँख को कोई चीज़ पड़ जाती है, हाथ से मलते हैं तो इन्फेक्शन बढ़ सकती है और वो आँख के अंदर किसी भी तरह से कोई परेशानी बढ़ सकती है। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप आँख को न मलें। यदि कोई चीज़ इस तरह से धूल या कोई कोई भी लकड़ी के तुनके आदि कोई ऐसी चीज़ पड़ गए हों तो उसके लिए बहुत सरल उपाय है। इसके बीज का जो है तेल निकाला जाता है, बाज़ार में उपलब्ध भी है, तो इसको कैस्टर ऑयल के नाम से जाना जाता है। वो कैस्टर ऑयल की आप चार छः बूंदें, दोनों आँख में है तो चार बूंदें, नहीं तो एक आँख में कोई चीज़ पड़ी है तो लगभग दो तीन बूंद पर्याप्त है। यदि आप आँख में डालते हैं तो उसमें आँख में डालने से आँख में से पानी आना शुरू हो जाएगा और जो भी कंकड़ वगैरह, जो भी आँख में धूल तिनका भी कुछ भी पड़ा हो वो आराम से निकल जाएगा। इससे आँखों को कोई नुकसान नहीं होगा। तो यह है प्राचीन काल से ही इस तरह के आँख के अंदर कोई चीज़ पड़ जाती है तो उसको निकालने के लिए एरंड के तेल का प्रयोग किया जाता रहा है। ये निरापद रूप से आप आँख में कोई चीज़ पड़ जाती है तो ये इसका सरलता से, सुगमता से आप प्रयोग कर सकते हैं। और इसके पत्तों को पीस करके यदि आप उसको पुलटिस बना करके उसकी लुगदी बना लें, पुलटिस बना लें, पुलटिस बना करके फिर आप बांध लें अपने आँख में और ऊपर से पट्टी बांध लें, तो यह बहुत ही लाभकारी है आँखों की जलन के लिए, दाह के लिए, आँखों की लालिमा के लिए। यदि इस तरह से रात को बांध के सो जाएं, सुबह यदि आप खोल लेते हैं, कुछ दिन कर लेते हैं, तो आँखों की जो दाह है, जलन है, इसके अंदर किसी भी तरह के कोई इन्फेक्शन है, उसके लिए यह बहुत सहयोगी प्रयोग है। इसको आँख में नहीं डालना, इसकी लुगदी बना करके, पत्तों की पुलटिस बना करके ये आँख में बांधना है। ये बहुत ही अच्छा प्रयोग है आँख के लिए। और एक इसका और प्रयोग, जिन माताओं बहनों के स्तन में गांठ है, ब्रेस्ट में गांठ है, आज बहुत कैंसर की बीमारी महामारी की तरह से पूरी दुनिया में पसार रही है और माताओं बहनों में होने वाले कैंसर में सर्वाधिक जो कैंसर पाया जाता है वह है आपका स्तन कैंसर। स्तन कैंसर इतना फैल रहा है, वो स्तन कैंसर के बाद में पहले वो ट्यूमर निकाल देते हैं, फिर पूरे ब्रेस्ट को रिमूव कर देते हैं, फिर वो लंग्स में, फिर बोन में। हमने ऐसे ऐसे केसेस देखे हैं कि पूरी ज़िंदगी एक बार स्तन में गांठ होने से पूरी ज़िंदगी ही तबाह हो जाती है, बहुत कष्टप्रद हो जाती है माताओं बहनों के लिए। तो उससे बचने के लिए बहुत ही सरल उपाय है यह एरंड का पत्ता और यह एरंड का पौधा। जिन माताओं बहनों को स्तन पे गांठ है या स्तन में हार्डनेस होनी शुरू हो जाए, आपको ये महसूस होना शुरू हो जाए कि स्तन अब जो उसका जो साइज़ शेप या जो उसका जो स्वाभाविक जो स्किन का, त्वचा का जो एक मुलायमपन होना चाहिए वो नहीं है, ऐसा लगने लगे तो आप निर्भय होकर के मैं माता बहनों से निवेदन करता हूँ कि वो एक तो एरंड तेल का मालिश करना शुरू कर दें स्तन के ऊपर। यदि एरंड तेल का मालिश करती हैं तो उससे स्तन की वो जो सॉफ्टनेस है, जो मुलायमपना है, वह बरकरार रहेगा इससे। और इसके अतिरिक्त इस एरंड के पत्तों को थोड़ा गर्म करके एरंड का तेल ही लगा करके वो स्तनों पर बांधें, उससे उसमें पूरा लाभ मिलेगा। और थोड़ी गांठें बढ़ भी चुकी हों तो थोड़े से एरंड के पत्ते, एक पत्ती को तोड़ें, इसको लगभग 200 ग्राम पानी में पकाएं और आप 50 ग्राम बचने पर छान करके पिएं। यह बहुत ही अमृत तुल्य औषधि है। इससे आपके हार्मोन्स भी ठीक हो जाते हैं, इससे पीरियड भी नॉर्मल होने लगती है और ख़त्म हो जाते हैं आपके स्तन के गांठ। तो एक बार मैं पुनः दोहरा देता हूँ, जिन माताओं बहनों को स्तन संबंधी परेशानी है, स्तनों में गांठ है, किसी भी तरह के कोई संभावना है कि आगे जा कर के कोई भयानक रूप ना ले लें, उसके लिए प्रारंभ में ही यदि आप उपचार करते हैं इस एरंड के द्वारा तो वह बहुत ही गुणकारी और लाभकारी है। उसके लिए आपको करना है लगभग इस एरंड के पत्तों को 5 ग्राम लगभग पत्तियों को 200 ग्राम पानी में उबालना है, 50 ग्राम बचे छान करके पीना है। एक तो आप प्रातः सायं इस एरंड के पत्तों का काढ़ा पिएं, दूसरा एरंड तेल का मालिश करें, तीसरा एरंड पत्ते को उबाल करके स्तनों पे बांधें। यह एरंड में आप बन जाएं तो आप देखेंगे आपके स्तन की जो गांठ है, स्तन की पीड़ा है, स्तन की सूजन है, स्तन का इन्फेक्शन है, वो हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। इसके अतिरिक्त स्तन फटते हैं या हाथ पैरों के एड़ियों में कहीं भी फटन विवाही हो, किसी तरह की इस तरह की परेशानी हो तो वहाँ पर भी आप एरंड का तेल लगा करके पूरा लाभ पा सकते हैं। इन सब रोगों में यह रामबाण है एरंड। और निश्चित रूप से कई बार स्किन की कलर आपने देखा होगा कहीं पैचेज बन जाते हैं काले काले, चाहे वो स्तन के पास में है, चाहे छाती में है, चाहे हाथ में है, कहीं पर भी है। यदि वहाँ आप एरंड का तेल लगा करके धीरे धीरे मसाज करते रहते हैं, प्रतिदिन मसाज करेंगे तो आप देखेंगे आपकी जो स्किन की जो कलर है वह परिवर्तन होने लगेगी। यह बहुत ही अच्छी औषधि है कि जहाँ जहाँ त्वचाओं में कालापन आ गया है, कालापन पड़ गया है, उसके लिए बहुत ही यह एक बहुत ही दिव्य औषधि है। आप स्किन को नॉर्मल करने के लिए भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं।